Hello, welcome back. I am RB from IITCA Technology and Beyond. आज हम बात करेंगे एक ऐसी चीज की कि हम रिटर्न वैल्यू लेके आएंगे, लेकिन without using any vlookup, index match, offset extra. मतलब, मतलब कि कोई कमांड का यूज नहीं करेंगे और वैल्यू हमारे पास आ जाएगी with the help of intersection. जी हाँ, इंटरसेक्शन हम एक वीडियो कर चुके हैं पहले इस पे, लेकिन हम इसको फिर से समझते हैं और देखते हैं कि ये कैसे काम करता है। तो मैं एक डाटाबेस ले लेता हूँ, सैंपल ले लेता हूँ सामने। आप जैसे स्क्रीन पे देख रहे हैं, एक छोटा सा डाटाबेस है मेरे पास। इसमें मैंने इंटरसेक्शन को मार्क किया हुआ है, तो इस इंटरसेक्शन को हम जरा प्रैक्टिकली भी देखते हैं। आ, मान लीजिए मैं कोई एक स्टूडेंट ले लेता हूँ, जैसे स्क्रीन पे है, मैं यहाँ पर जो है वो स्टूडेंट का नेम अजय कुमार ही ले लेता हूँ। तो अजय कुमार के मेरे को मार्क्स देखने हैं। मार्क्स मैं देखता हूँ, उसके फिजिक्स के मार्क्स देखता हूँ। तो जैसे वहां ऊपर मार्क है मेरे पास 82 आ गया, तो देखिए वहां पे 82 है, यहाँ पर भी मेरे पास वही स्कोर आ गया। अब मैं एक स्टूडेंट एक और लेके देख लेता हूँ एग्जांपल के लिए, करण सिंह लिया और इसके मैं साइंस के मार्क्स ले लेता हूँ। तो ये देखिए ये आ गया। तो बस यही समझते हैं आज इस वीडियो में कि हम कैसे करेंगे इस चीज को। Let's start. अब हम क्या करते हैं, इस चीज को समझने के लिए वही डाटाबेस ले लेते हैं एक छोटा सा। आपके केस में आप बड़ा भी ले सकते हैं, स्टूडेंट के रिकॉर्ड्स, सेल्स वगैरह कुछ भी आपके रिकॉर्ड हो सकते हैं। तो इसको समझने के लिए हम सबसे पहले एक रेंज डिफाइन करते हैं। अब रेंज कैसे डिफाइन करते हैं हम, अक्रॉस बहुत सारी रेंजेस एक साथ, या तो हम एक एक करके करें। अब मैं लेफ्ट और टॉप लेके एक रेंज डिसाइड करके दे देता हूं। अब इस रेंज को देखते हैं, ये देखिए ये रेंज बन गई मेरे पास। अब मैंने ये कैसे बनाई, मैंने क्या किया, मैंने इसको सेलेक्ट किया। अगर मैं ये लेता तो मेरा टॉप वाला आता, और अगर मैं राइट लेफ्ट से लेके राइट तक सेलेक्ट करता तो मेरा जो है वो इस तरह से आता। लेकिन अगर मैं दोनों को कंबाइन करके कर लूं तो मेरे पास इकट्ठी एक साथ ही जो है वो रेंजेस बन जाएंगी बहुत सारी। तो बस इसी रेंजेस का हम आगे जाके यूज करेंगे। तो अब हम क्या करते हैं कि जो हमने रेंज बनाई है इनका हम यूज करते हैं, लेकिन उससे पहले हम क्या करते हैं, आ, हम ये जो नेम्स हैं स्टूडेंट्स के, इसके एक लिस्ट बना लेते हैं या ड्रॉप डाउन बना लेते हैं बेसिकली। जैसे हमने देखा था डेमो में कि हम ड्रॉप डाउन से नेम सेलेक्ट कर रहे थे, तो उसके लिए हम डाटा में जाते हैं और वैलिडेशन में जाते हैं। हमें पता है कि वहां जाके हम लिस्ट जो है वो इजीली बना सकते हैं। तो यहाँ से मैं लिस्ट सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे सोर्स बताता हूँ कौन सा, ये वाली लिस्ट, ये वाली रेंज से जो है वो आप लिस्ट बना लीजिए। तो ये मेरे पास जो है वो लिस्ट बन जाएगी ड्रॉप डाउन वाली। ये देखिए ये आ गया मेरे पास ड्रॉप डाउन। अब जैसे ये बनाई है वैसे ही हम एक मार्क्स के लिए भी बना लेते हैं कि हमने वहां पे मार्क्स भी देखे थे। तो फिर से मैं वहीं जाता हूं, कहां पर, वैलिडेशन में जाता हूं और वैलिडेशन में लिस्ट ले लेता हूं। अब मैं मार्क्स को सिलेक्ट करता हूँ और जो हॉरिजॉन्टली है मेरे पास इसको लिया और ये मेरे पास मार्क्स आ गए। ये देखिए ये मेरे पास मार्क्स है। अब अगर नॉर्मली देखेंगे तो हमें पता नहीं चलेगा कि कौन से सेल में हमने किया, तो हम इसको थोड़ा कलर्ड कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं कोई एक कलर ले लेता हूँ, सपोज ये मैं ये कलर ले लेता हूँ और इसी तरह से यहाँ पर भी मैं कोई एक कलर ले लेता हूँ, ये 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 आ, ठीक है, येल, येलो ही, लाइट येलो ही ले लेता हूँ कलर। तो ये मेरे पास कलर आ गया। अब एक बार इसको देख लेते हैं, ये देखिए ये आ गया मेरे पास और इसी तरह से ये आ गया। अब इसको हम नीचे कॉपी कर लेते हैं। कॉपी जितनी आपकी लिस्ट है आप उतनी कॉपी कर लीजिए जितना आप देखना चाहते हैं, डिपेंडिंग ऑन योर चॉइस। अब अगर मैं यहाँ पर एक नाम दे दूं, बिकॉज उसके बिना तो सिर्फ कलर्ड जो रेंज ही मालूम चलेगी, सेल्स हैं बस, स्टूडेंट नेम दे दिया और यहाँ पर मैं उसके सब्जेक्ट मार्क्स लिख देता हूँ। यहाँ पर तो खाली सब्जेक्ट लिया है मैंने यहाँ पे। अब इसके यहाँ पर मैं जो है वो मार्क्स लिख देता हूँ। अब क्या है कि अगर मैं कोई स्टूडेंट सेलेक्ट करूं, कोई भी एक स्टूडेंट लिया और उसके कुछ भी मैं मार्क्स लेना चाहूं, सब्जेक्ट में सेलेक्ट करता हूं, लेकिन मार्क्स तो आए नहीं। क्यों? क्योंकि अभी तक हमने यहाँ पे कुछ बताया ही नहीं कि हम बिना vlookup, ऑफसेट वगैरह के यूज करके इंडेक्स मैच के बिना कैसे लेके आएंगे। तो यहाँ पर हम यूज करेंगे कुछ फार्मूलाज का, पहले फंक्शंस का, सॉरी पहले कुछ फंक्शंस का यूज करेंगे, उसके बाद फिर हम यहाँ पर जो है वो यूज करेंगे। अभी हमने पिछले सुपर ट्रिक में ही देखा था, हमने सब्स्टिट्यूट का यूज किया था। सो सब्स्टिट्यूट क्या करता है, बेसिकली क्या करता है कि जो भी करेक्टर हम रिप्लेस करना चाहते हैं दूसरे करेक्टर से, उसको वो हम वहां पे डिफाइन कर देते हैं। अब करेक्टर नहीं, हम एक वर्ड भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम जैसे हमने पिछले ट्रिक में किया था, हमने स्पेस की थी, यहाँ पर हम स्पेस को करेंगे लेकिन हटाएंगे नहीं पूरी तरह, उसको हम अंडरस्कोर से कर देंगे। अब मैं अंडरस्कोर क्यों किया? अंडरस्कोर मैंने इसलिए किया क्योंकि जब भी हम रेंज डिफाइन करते हैं, ये देखिए ऊपर, तो रेंज के अंदर हम स्पेस नहीं दे सकते, स्पेस से हम जो है वो अलग-अलग हो जाता है और हमको यहां पर उस रेंज के थ्रू उस वैल्यू को कॉल करना है। तो अब मैं यहां क्या करता हूं, यहां पर जाकर लगाता हूं कि इस रेंज में से जो भी वैल्यू है वो मेरे पास आ जाए। तो यहां मैं लगाता हूं इनडायरेक्ट फंक्शन। अब मैं जब इनडायरेक्ट फंक्शन लगाऊंगा तो इस रेंज के अंदर जो भी वैल्यू होगी वो मेरे पास आ जाएगी। लेकिन थोड़ा सा फर्क है, क्या है कि जब मैं एंटर करूंगा तो ये देखिए यहां पे मेरे पास मार्क्स आ गए, लेकिन ये मार्क्स कौन से हैं? ये मार्क्स कंप्यूटर के तो नहीं है। ये मार्क्स कहां से हैं? ये मार्क्स जो है वो मैथ्स के मार्क्स हैं, जबकि कंप्यूटर के मार्क्स कुछ और हैं। तो फिर कैसे करेंगे? तो हम क्या करते हैं, वापस अपने फॉर्मूला में चलते हैं और उसको थोड़ा मॉडिफाई करते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, इस फॉर्मूला को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं intersection operator लगाता हूँ। इंटरसेक्शन के थ्रू इस चीज को करने की कोशिश करते हैं। तो मैंने एक स्पेस दी और यहाँ पर मैंने जो मैंने कॉपी किया था उसको रख दिया, कॉपी किया। अब एंटर करने से पहले यहाँ पर अगर मैं एंटर करूँगा तो मेरे पास वही चीज आएगी, लेकिन मेरे को यहाँ पर क्या चाहिए, इंटरसेक्ट मेरे को किससे करना है, उसके कंप्यूटर मार्क्स वाली नेम रेंज से। तो कंप्यूटर रेंज का जो है सेल एड्रेस यहाँ पर मैं जो है वो दे दूँगा। तो ये देखिए ये आ गए मेरे पास 84। अब मैंने intersection operator का तो यूज किया ही नहीं, कहाँ किया मैंने यूज? जी हाँ, मैंने यूज किया है। तो यही अभी आगे चल के हम डिस्कस करते हैं। तो पहले तो मैं इस फार्मूला को नीचे कॉपी कर लेता हूँ। मेरे पास एरर आ गया है नीचे, वो क्यों? क्योंकि फार्मूला जो है वो मैंने डिफाइन किया सिर्फ एक जगह के लिए। तो अब मैं यहाँ पे एक इफ एरर लगा देता हूँ और इफ एरर में जहाँ जहाँ पे भी एरर है उसको मैं ब्लैंक स्पेस से जो है वो सप्रेस कर देता हूँ। ये मैंने यहाँ पे फॉर्मूला लिया। अब यहाँ पे तो मेरे पास वही आ रहा है क्योंकि वैल्यू है यहाँ पे, लेकिन जहाँ वैल्यू नहीं है, एरर आएगा, वहाँ पे जो है वो स्पेस आ जाएगा। तो ये देखिए ये मैंने इसको कॉपी कर दिया, बस ये हो गया। अब कोई स्टूडेंट लेते हैं। अब जैसे ही मैं कोई स्टूडेंट लूँगा, सपोज मैंने ये स्टूडेंट लिया और इसके मैं कोई मार्क्स लेता हूँ, सपोज मैं इसके ये केमिस्ट्री के मार्क्स लेता हूँ, तो मेरे पास ये मार्क्स आ गए अपने आप। ये देखिए यहाँ से इसने उसको अपने आप उठा लिया। और इसी तरह से मैं चाहूँ तो जितने मर्जी स्टूडेंट्स के मार्क्स ले सकता हूँ। तो अब जरा समझते हैं intersection operator को। तो यहाँ मैं क्या करता हूँ, जो भी रेंज नेम मैंने डिफाइन की हुई है, जिस नेम से मैंने इसको सेव किया उसको ले लेता हूँ एंड इसके मार्क्स की जो रेंज है उसको ले लेता हूँ। बीच में मैं क्या देता हूँ, intersection operator, which is just a blank space. जी हाँ, blank space. Blank space is a intersection operator in Excel. तो जैसे ही मैं ये दोनों चीजें लूँगा और एंटर करूँगा तो देखिए क्या होगा, मेरे पास रिजल्ट आ जाएगा। तो यही मैंने ऊपर किया। मैंने क्या किया, मैंने इनडायरेक्टली जो है वो रेंजेस के रेंजेस का यूज करके उसके अंदर के नंबर को कॉल किया और यहाँ पर दिखा दिया। तो बस इतना ही इस ट्रिक में। धन्यवाद।